तो आपका स्वागत है मैंने चैनल टेक्टाइस में और आज हम बात करेंगे पोको का एफ 11 के बारे में प्रो के बारे में तो इस वीडियो को इस वीडियो में आगे बाने से बहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इस वीडियो को लाइक और शेर भी कहांते तो चलिए बात करते है Poco F11 Pro के बारे में तो Poco F11 Pro इंडिया में सेल हो रहा है 25,000 रूपीज मतलब अल्मोस्ट अल्मोस्ट 25,000 रूपीज सो बहुत ज़ादा है यार बहुत ज़ादा तो फीचर में जाते हैं फीचर की तो बात करते ही है तो पहला फीचर फ्रम दा मेनू फेक्चरार वाह लाइट लो लाइट पोट्रेट फोटोग्राफी लो लाइट पोट्रेट फोटोग्राफी सबट करता है इस फोन में 80 पासां लाज में जेसें सोर कैप्चार मो लाइट तू डिलिवर पोट्रेट तो पहला जो फोन है जिसमें AI-driven 48MP for personal quality pictures in every setting तो देख सकते हैं राइजिंग कैमेरा इसमें दिया गया है तो कैमेरा लिफ्ट अप होता है इस फोन में तो rising the bar when it came to clicking selfie with the rising front camera जो almost 48MP का है और panorama के साथ क्या बात ही क्या panorama का picture भी दिया गया है 6.5 inches का display में दिया गया है 19.90% screen ratio दिया गया है उसके साथ 3D कुछ casting दिया गया है इसमें भूक चार्जिंग दिया गया है तो हां भूक चार्जिंग बहुत फास्ट है समसे फास्ट है वूक चार्जिंग क्योंकि वो बैटरी को दो दो भाग मतलब डिवाइड कर सकते है दोनों में फिर 2000-2004 फोर फोर फास्ट मिलियांपर जो बैटरी है 2000-2000 में डिवाइड करता है और एक की साथ दोनो 2000-2000 मिलियांपर के जो बैटरी के डिवाइडर है एक साथ चार्ज करता है इसलिए पूको इस ओपो जलने से चार्ज हो पाता है इस फोक पा फोक चार्जिंग के जरीए कोई micro USB 3 नहीं micro USB-C नहीं दिया गया है तो एक disappointment है तो आपको बता दें Ramrom Mediatic Helio P70 जो आपको मिल सकता है इनहीं का साथ ब्रेंड जो है Realme ओ दे रहे हैं 8000 या 9000 रुपए में तो या वाटे जोक Mediatic P70 आप नहीं समय रहते हैं Mediatic P70 बहुत हाई ग्राफिक में आप लोगों समय नहीं होगा Mediatic P70 बहुत हाई ग्राफिक में PUBG नहीं प्ले कर सकता यह एक truth है दोस्तों हाँ तो yes that's the truth high power boosting for the gaming experience जोक नाथिंग एल्स तो details में कुछ बात करता है 48MP प्लास 5MP dual camera इसमें दिया गया है तो yep 60MP front rising camera इसमें दिया गया है तो मैंने पहले बता यह था कि 48MP का rising camera नहीं दोस्तों 16MP का front rising camera so yeah 6.5 inch full HD plus display resolution आप देख सकते है 397 PBI दिया गया है और memory देखता 6GB ROM 64GB internal memory आप टू 256 dual nano sim दिया गया है dual standby दिया गया है android pi दिया गया है 9.0 operating system with 2.1 giga attack helio p70 जो processor बहुत अचा है पर इस price में घाटिया है processor बहुत अच्छा है पर price घाटिया है तो 4000 battery दिया गया है उस book super book charging जो बहुत अच्छा है तो मुझे क्या लगता है phone अच्छा है price बहुत ज़ादा घाटिया है तो 25,000 इसे huge money तो आप लोगों को समयता होगा 25,000 में आप samsung का कोई अच्छा सा A15 तो 19,000 में आता है यार 19,000 वो इससे बहुत ज़ादा बढ़िया है तो come on guys यह phone जिसमें selfie rising camera दिया गया है और यह phone इसके लिए 48MP का एक sensor के लिए helio p70 48MP का sensor support ही नहीं करता टेक्निकली वो एक फेक sensor like कुछी दिन पहले जो रेडमी प्रो का क्या आया था ना नोट 7 प्रो उसमें भी कैसा 48MP का rising camera जिसमें camera उठल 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 के बात करता है तो ऐसा कुछ 48MP जो या इससे जोग बेसिकली आपको पोको का फोन मिल सकता है उनीस हजार बीस हजार में या फिर आपको Samsung का कोई फोन मिल सकता है ऐसा ही प्राइज में तो आप दूसरे फोन देखिए यह फोन पर क्यों खर्चा करें अपने फोन को तो यस आपको अगर आप पोको फैन नोय है तो हाँ खरे सकते हैं क्योंकि आप पोको फैन वय हैं अगर आपको टेक्निकल देखने यह फोर फ़रप्राइस फोन है तो या थैंक यू फ़र वासिंग दिस वीडियो जो अधे दिवी आइए इस वीडियो सस्क्राइब किजी दो शस्